Hello crypto community, welcome back cryptocurrency के एक नए वीडियो में। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। गाइस सबसे पहले ईद मुबारक सभी लोगों को। गाइस आज के वीडियो में हम लोग जो है एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन खुशखबरी के बारे में बात करेंगे जो कि इंडियन क्रिप्टो कम्युनिटी के लिए बहुत ही खास है। और बस यूं ही बोल के नहीं निकलेंगे, एक बेस से हम लोग रेडी करके बात करेंगे ताकि हर एक व्यक्ति को ये वीडियो समझ में आए और जो लोग को क्रिप्टो में इंटरेस्ट ना भी हो वो भी क्रिप्टो में इंटरेस्ट लेने लगे। तो डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे, तो लास्ट तक मेरे साथ बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज उससे पहले आपको बताना चाहेंगे कि इसी चैनल पे आपको हर दिन हर एक वीडियो में आपको free and unlimited baby doll earn करने का मौका मिलता है। करना कुछ भी नहीं है, सिंपली आप वीडियो में कमेंट करेंगे और इस वीडियो का सबसे पहला कमेंट आपका कमेंट बन जाएगा, आप बन जाओगे विनर। देन आपके कमेंट में हम कॉन्ग्रेचुलेसन लिख देंगे और आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिएगा, हम आपको कुछ स्क्रीनशॉट शेयर करने बोलेंगे, आप शेयर कर दीजिएगा। देन आपको टोटल टेन करोड़ बेबी डॉज मिल जाएगा एक बार विनर बनने पे। जैसा कि आपको बोले कि डेली बेसिस पे हर एक वीडियो में रहता है, तो आप जितना एक्टिव रहेंगे, जितना बार विनर बनेंगे, उतना टेन करोड़ टेन करोड़ टेन करोड़ बेबी डॉज आपके वॉलेट में ऐड होता जाएगा। तो ये अपॉर्चुनिटी को मिस आउट मत कीजिएगा। तो गाइस जैसा कि आपको बोले कि हम लोग बेसिक लेवल से बात करेंगे, एक फाइव क्लास के बच्चे को भी चीज़ें समझ में आए तो उसके लिए थोड़ा सा हम लोग माहौल बनाते हैं। गाइस जैसा कि आपको ट्विटर पे अपडेट हम दे चुके हैं ऑलरेडी कि टेक्सास हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है एक बिल को पास करेगा नहीं, कर दिया है ऑलरेडी कि क्रिप्टो एक्सचेंज को जो है प्रूफ ऑफ रिजर्व यहाँ पे देना पड़ेगा। तो इंस्टेंट अपडेट के लिए इसलिए बोलते हैं हम कि ट्विटर को फॉलो करिए, डिटेल में वीडियो जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो कुछ लोगों का इस ट्वीट पे जो है क्वेश्चन था कि क्या ये निगेटिव है मार्केट के लिए या फिर पॉजिटिव है। तो देखिए हर चीज का यहाँ पे दो पहलू होता है। तो यहाँ पर बात करें एक्सचेंज के लिए और हम कस्टमर के लिए, किसके लिए क्या फायदा और क्या लॉस होने वाला है। देखिए वीडियो से भागिएगा मत, हम इंडियन क्रिप्टो कम्युनिटी के लिए ही खुशखबरी सुनाने वाले हैं, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर बेस रेडी कर रहे हैं। अगर हम लोग as a client customer user का माने तो हम लोग के लिए तो बेस्ट है। यहाँ पर क्या होता है आज के डेट में कि अगर हम लोग एक्सचेंज पे कुछ बाय सेल करते हैं और वहां पर जितना हम लोग इन्वेस्टमेंट किए हैं उतना लिक्विडिटी रहती है, देन यहाँ पे गुड है। अगर नहीं रहती है तो उसी केस में जो है एक्सचेंज दिवालिया हो जाता है। जैसे एफटीएक्स के केस में क्या हुआ कि जितना लोग उसके एक्सचेंज पे इन्वेस्टमेंट किया था उतना पैसा यानी लिक्विडिटी उसके एक्सचेंज में था ही नहीं, जिसके कारण से जब लोग विड्रॉ करने लगे वहां से तो उनके पास पैसा था नहीं और दिवालिया हो गए। तो अगर हम यूजर के लेवल से सोचे यहाँ पर, तो यहाँ पर टेक्सास हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो बिल पास किया है वो तो अच्छा किया है कि सारा ब्यौरा प्रूफ ऑफ रिजर्व देना पड़ेगा। अगर वो रहेगा हम लोग जब चाहेंगे तब यहाँ से विड्रॉ करके अपना मजे कर सकते हैं अपना पैसा लेके।
तो ये अपने लिए पॉजिटिव है। लेकिन वही एक्सचेंज के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग बात करें तो पहले वो क्या करते थे कि जितना भी पैसा उनके एक्सचेंज पे आता था अपना ऐश मौज करते रहते थे, जैसे कि आपको पता ही है कि सैम एफटीएक्स का जो ऑनर था करता था। लेकिन अब उस चीज़ें पर रोक लग जाएगी क्योंकि उसको निगरानी में गवर्नमेंट रखेगी कि हाँ तुम्हारे पास लिक्विडिटी जितना कस्टमर का आया है उतना है या नहीं, तो उसके लिए तो कहीं ना कहीं ये निगेटिव हो गया कि उसका मजा मस्ती छिन गया है। तो इस तरीके से ये न्यूज पॉजिटिव और निगेटिव दोनों तरीके से I hope कि आपको जो क्वेश्चन पूछे हैं क्लियर हो गया होगा। लेकिन नेक्स्ट हम लोग मूव ऑन करते हैं, अब इंडिया का न्यूज इससे कोरिलेट करें तो आपको पता होगा कि यूएस के अंदर जो है क्रिप्टो रेगुलेशन जो है कितना हार्ड तरीके से चल रहा है, इतना ज़्यादा हार्ड कर रहे हैं कि यूएस के अंदर जो है आप जानते होंगे कि पैक्सपुल कंपनी जो ऑलरेडी बंद हो चुकी है, बिट्रेक्स यूएस जो है ऑलरेडी यूएस को छोड़ चुकी है और करेंटली अभी कॉइन बेस और बाइनांस पे जो है चल ही रहा है जांच पड़ताल। तो इस तरीके से काफी ज्यादा वहां पर चीजें हार्ड होती जा रही है, जिसके कारण से आपको पता होगा कि जेमिनी ग्लोबल एक्सचेंज जो कि यूएस बेस्ड क्रिप्टो एक्सचेंज है, जिसको कि ट्विंस के द्वारा स्टैब्लिश किया गया है, मीन्स कि दो जुड़वा भाई के द्वारा इसको स्टैब्लिश किया गया है। तो एक्चुअली में क्या है कि वो यूएस के अंदर तो है, लेकिन आपको पता ही है कि यूएस के अंदर काफी ज्यादा रेगुलेशन हार्ड चल रही है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूएस के अंदर है, उसका यूके, आयरलैंड, सिंगापुर में ऑलरेडी ऑफिस है। लेकिन अब वो क्या कर रहे हैं कि इंडिया में मूव होने के लिए सोच ही नहीं रहे हैं, ऑफिशियली इंटर भी कर चुके हैं। और जेमिनी एक्सचेंज के जो सीटीओ हैं तिवाना, वो हर घाट घाट का पानी यहाँ पे पिए हुए हैं। वो already Microsoft, Disney, Amazon web service सारे में वर्क कर चुके हैं, तो उनको पता है कि किस तरीके से यहाँ पे बिजनेस को रन किया जाए। तो अब जो वो इंडिया में अपना इंडस्ट्री लगाने वाले हैं वो इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट इंजीनियरिंग हब होगा, जिसमें कि उन्होंने बताया है कि 100 जॉब देंगे फुल टाइम, वो भी इसमें कि इंजीनियर होगा, एचआर होगा, फाइनेंस होगा। इस तरीके से एक पॉजिटिव थिंग तो यहाँ पे है कि इंडिया को जो है यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। लेकिन नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं कि गवर्नमेंट का इस पे क्या रिएक्शन है, क्यों ये न्यूज जो है इंडियन क्रिप्टो कम्युनिटी के लिए गुड न्यूज है, खुशखबरी है। अगर इंडियन गवर्नमेंट चाहती है मतलब कि क्रिप्टो इधर जाए तो गवर्नमेंट इधर जाए, तो उनका तो सबसे पहले जेमिनी एक्सचेंज को स्टॉप कर देना चाहिए कि नहीं भैया हम क्रिप्टो को सपोर्ट नहीं करते, अपना जो है यहाँ पे इंडस्ट्री मत लगाओ। लेकिन ऐसा तो नहीं की है, तो कहीं ना कहीं उनको ये चीज़ें हैं कि जो कंट्री है रेगुलेशन ये वो जो भी है कर रही है, तो कहीं इसका फायदा लेने में हम पीछे ना रह जाए, इसलिए डायरेक्टली ना सही इनडायरेक्टली जो वो बाहर के एक्सचेंजों को आमंत्रित कर रहे हैं अपने कंट्री में, तो फिर आप लोग क्यों क्रिप्टो मार्केट से डर रहे हो? फिर वही वाली बात हो जाएगी, काश विप्रो टीसीएस का शेयर खरीद लेते तो आज कहाँ होते।
तो वही काश आपका ना छूट जाए, इसलिए हम आपको बोलेंगे कि क्रिप्टो मार्केट को आप जितना जल्दी समझ जाएं उतना जल्दी आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। रेगुलेशन आ जाएगी लेकिन बैन नहीं होगी, तो क्रिप्टो मार्केट में आप लोग बने रहिए, जानकारी लीजिए, नो डाउट आगे चल के आपको बहुत प्रॉफिट यहाँ पे देने वाला है। तो ये तो इंडियन कम्युनिटी के लिए खुशखबरी है, वो आपको समझ में आ गया होगा। वहीं पर नेक्स्ट खुशखबरी की ओर हम लोग बढ़ें तो इसको भी एक एग्जाम्पल से आपको कोरिलेट करते हैं। टेस्ला कंपनी आज कहाँ है, उसकी वजह क्या है? एलन मस्क, ऑब्वियसली जो उसका ऑनर रहेगा तो उसी का वजह रहेगा कि कंपनी कहाँ जा रही है। लेकिन एलन मस्क के बारे में आप लोग हर एक लोग जानते होंगे जो कि Cryptocurrency मार्केट में है कि कितना ज़्यादा Cryptocurrency में उनका होल्डिंग है। अगर Cryptocurrency ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं होती तो वो तो यहाँ पे एंटर नहीं करते। और बात करें तो टॉप के जो रिचेस्ट लिस्ट होता है उसमें भी एलन मस्क रहते हैं। तो कहीं ना कहीं Cryptocurrency जो है उनके बिजनेस में एक अच्छा भूमिका निभा रहा है। तो उसी तरीके से कोई भी कंट्री का अगर इंडस्ट्रियलिस्ट है तो उसको भी मन में रहता है कि यही चीज़ें मैं भी करूं, क्रिप्टो को लेकर अपने कंपनी को बढ़ाऊं। लेकिन अगर कोई कंट्री है, जैसे अपना इंडिया का ही बात कर लीजिए, गवर्नमेंट अगर हरी झंडी नहीं देती है तो इंडस्ट्रियलिस्ट उसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनको गवर्नमेंट के ही अकॉर्डिंग चलना पड़ता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आनंद महिंद्रा जी के बारे में, जो कि महिंद्रा कंपनी के ऑनर हैं। एक्चुअली मैं एक ट्वीट वहाँ पे गया था, उनके पूछा गया था कि क्या हम लोग जो है महिंद्रा कार को बिटकॉइन से बाय कर सकते हैं। तो देखिए उनके पास ऐसा ऐसा कमेंट दिन भर में लाखों जाता है, लेकिन उसका कोई वो रिप्लाई नहीं करते हैं। लेकिन इसका ही रिप्लाई किए हैं वो भी पॉजिटिव कि not eight, मतलब अभी तो बाय नहीं कर सकते लेकिन इन फ्यूचर। तो जैसा कि आपको बोले कि इंडस्ट्रियलिस्ट और गवर्नमेंट जो है सब एक ही रहती है, क्योंकि दोनों एक दूसरे पे ही डिपेंड करता है कि कैसे सरकार चलेगी, कैसे उनका जो है कंपनी चलेगी। तो यहाँ पर पॉजिटिव उन्होंने बोला है, लेकिन डायरेक्टली तो वो नहीं बोल सकते क्योंकि अभी गवर्नमेंट तो हरी झंडी दिए ही नहीं। लेकिन बात दोनों का सेम होता है। तो यहाँ पर बिटकॉइन को फ्यूचर इन्होंने क्यों बताया? हालांकि ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को वो अच्छी बोल चुके हैं, लेकिन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी एक अलग थिंग है और हम लोग बात करें प्रोजेक्ट की बिटकॉइन और Cryptocurrency की तो वो अलग चीज़ है, जिसको कि आज भी वो पॉजिटिव बोले हैं कि इन फ्यूचर हम लोग बाय कर सकते हैं। तो नो डाउट कि यहाँ पर इंडिया भी सपोर्ट में है, तो आपको क्रिप्टो मार्केट से नहीं भागना है। एंड नेक्स्ट एंड लास्ट इस वीडियो का पॉजिटिव न्यूज के बारे में बात करें, देखिए ये है पूरा वर्ल्ड का बात, लेकिन ये भी कहीं ना कहीं इंडिया के लिए भी खुशखबरी है। देखिए यूरोपियन यूनियन में एक नहीं दो नहीं टोटल सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन कंट्री है जो कि माइका को यहाँ पे पास कर दिया है, मार्केट्स इन क्रिप्टो एसेट को। एक्चुअली में इसका मतलब ये हुआ कि रेगुलेशन उन लोगों ने पास कर दिया, जो कि हिस्ट्री में, इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ पूरे वर्ल्ड में कि इतनी बड़ी कंट्री का जो समूह है एक साथ क्रिप्टो को रेगुलेट की है। और ऐसा नहीं है कि बस यूं ही ये पास हो गया, बहुत बड़ा भारी बहुमत से ये बिल पास हुआ है। टोटल 573 मेंबर में जो है 517 मेंबर ने यहाँ पर यस में वोट दिया है और 38 मेंबर ही यहाँ पे ओनली नो दिए हैं और 18 यहाँ पे एब्सेंट थे।
ये बिल ऑलरेडी जो है 2020 में ही इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन बिल तो पास हो गई, लेकिन ये जो है अमल में 12 से 18 महीने के बाद ये चीजें आएगी। तो ये चीजें हैं। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि इस बिल को आने से क्या होगा। तो अब क्या होगा कि ये जो 27 कंट्री है पूरे, किसी भी क्रिप्टो प्रोजेक्ट को अगर रहना है, चाहे वो कॉइन प्रोजेक्ट हो या एक्सचेंज हो या स्टेबल कॉइन बनाने वाले हो, कोई भी रहेंगे तो उसको जो है लीगल एंट्री यहाँ पे कराना पड़ेगा। तो ये तो पॉजिटिव थिंग्स हो गई है, इससे जो है लोग भी स्कैम से बच पाएंगे, क्योंकि आए दिन बहुत सारे रेगुलेशन ना रहने के वजह से स्कैम होता रहता है। लेकिन यहाँ पर मुद्दे की बात यह है कि इतनी बड़ी बड़ी पॉजिटिव न्यूज आ रही है तो मार्केट में पंप क्यों नहीं हो रहा है? तो अकॉर्डिंग टू मी अगर हम लोग बात करें तो ये बिल जो है क्या हुआ, रेगुलेशन हुआ, तो कहीं ना कहीं Cryptocurrency का जो हैंडल है इस 27 कंट्री में ये गवर्नमेंट के पास चली गई। लेकिन जैसा कि हम लोग बोलते हैं कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो है डिसेंट्रलाइज है, किसी का इस पे अधिकार नहीं है, लेकिन अगर गवर्नमेंट अपने अंदर लेती है तब तो गवर्नमेंट का उस पर राइट्स रहेंगे। तो इस तरीके से जो मेन चीज था ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का कि डिसेंट्रलाइज है, अब वो सेंट्रलाइज में बदल जाएगा। तो थोड़ा सा लोगों के बीच यहाँ पर जो है मिसकम्युनिकेशन हो रहा है कि क्या ये सही है, क्या ये गलत है। लेकिन इसका भी दो चीज है, अगर गवर्नमेंट आपको चाहते हैं कि सिक्योरिटी दे तो वो तो सारा पर नजर रखेगी तभी आपको सिक्योरिटी दे पाएगी। लेकिन दूसरा चीज ये भी है कि Cryptocurrency का जो डिसेंट्रलाइज नेचर है वो यहाँ पे भंग होते हुए नजर आ रही है। तो यहाँ पर मार्केट में कुछ उतना बड़ा पंप देखने को नहीं मिला, पॉजिटिव भी देखने को नहीं मिला, जबकि 27 कंट्री एक साथ रेगुलेट की है। और एक और न्यूज की यहाँ पर बात कर लें जो कि मार्केट को थोड़ा हताहत कर रही है। आप मेरे ट्विटर पे देख सकते हैं कि अपडेट आपको दे दिए हैं कि एक वॉलेट है जिसमें कि टोटल 1128 बिटकॉइन है और इतने दिन से ये वॉलेट सोया हुआ था, साढ़े दस साल के बाद जो है यहाँ पर एक्टिवेट हुई है। तो ये भी लोगों में कहीं ना कहीं पैनिक फैला रही है कि ये वॉलेट जो एक्टिवेट हो गए हैं और सेल अगर कर दिए, क्योंकि इतना दिन से सोया पड़ा था अभी ही कि एक्टिवेट हुआ है, तो मार्केट नीचे डाउन जाएगा। तो कुछ पैनिक सेलर यहाँ पे सेलिंग पे भी उतर गए हैं, जिसके कारण से आपको मार्केट में अभी थोड़ा डाउनपन देखने को मिल रहा है। लेकिन नो डाउट जो लोग भी लॉन्ग टर्म के लिए क्रिप्टो मार्केट में, उसके लिए तो कोई दिक्कत है ही नहीं। तो I hope कि चीज़ें आप समझ पाए होंगे। वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो रहा है तो आप लोग बोरियत भी महसूस कर रहे होंगे, लेकिन इतना वीडियो जो आपके साथ डिस्कशन किए, जरा भी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके लोगों के साथ शेयर करना मत भूलिए। और इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा दबा लीजिए, ताकि वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.